Hello students, welcome to our channel ASP classes again. हमने स्टार्ट कर रखा था class 11th का चैप्टर, उसमें हमें पढ़ना है वेक्टर्स। तो आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे? आज हम वेक्टर्स के बारे में पढ़ेंगे। देखो पहले हम देखते हैं अदिश राशियों के बारे में। अदिश राशि और सदिश राशि, इसके बारे में नॉर्मल हम सबको पता है कि अदिश राशि क्या होती है और सदिश राशि क्या होती है। हम सब इसके बारे में छोटी क्लासेस में पढ़ भी चुके हैं, लेकिन जहाँ से हमने पढ़ा है वहाँ हमने सिर्फ ये देखा है कि अदिश राशि होती है उसमें क्या है, परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है, और सदिश राशियों में दिशा और परिमाण होती है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो अदिश राशि वह भौतिक राशि है जिनमें केवल परिमाण होती है, इनकी कोई दिशा नहीं होती है, ठीक है। इस प्रकार की राशियों को क्या कहते हैं, अदिश राशि कहते हैं। अब देखो जैसे इसके उदाहरण देखते हैं, ठीक है। देखो अदिश राशि अनेक, अदिश राशि को क्या है, अनेकों उदाहरण है। जैसे द्रव्यमान हो गया। अब द्रव्यमान एक अदिश राशि कैसे है, उसमें दिशा क्यों नहीं है? देखो जैसे किसी को हमने पूछा कि आप में कितना वेट है, ठीक है, तो किसी ने बोला मेरे अंदर पिचहत्तर के जी है। तो जो पिचहत्तर के जी है वो एक चीज़ बताने के लिए, उनका वेट बताने के लिए वो क्या है, एक कंप्लीट वैल्यू है कि पिचहत्तर के जी में हमें इतना पूरा नॉलेज हो गया कि हाँ जो भी हमें बता रहा है उन बंदे का जो वेट है, जो वजन है वो कितना है, पिचहत्तर किलो है। तो पिचहत्तर किलो के अलावा उनको एक्स्ट्रा में कुछ हमें बताने की ज़रूरत नहीं पड़ी है, सिर्फ उन्होंने पिचहत्तर के जी बताया और हमें पता लग गया कि उनका वेट इतना है। इसके अलावा हमें कोई डायरेक्शन या कुछ और चीज़ की उनको सूचना देने की क्या नहीं पड़ी, आवश्यकता नहीं पड़ी। ऐसे ही अगर हम दूरी को देखें, ठीक है, दूरी को देखो, जैसे मतलब यहाँ से लेकर हम दो किलोमीटर चार किलोमीटर जाते हैं तो दूरी का हमें पड़ा हुआ है। दूरी किसे कहते हैं, जहाँ पर हमारा पाथ का जो डिस्टेंस होती है, जहाँ पाथ पाथ पर हम क्या करते हैं, चलते हैं, वो हमारी क्या होती है, टोटल दूरी होती है, और उसके अंदर डायरेक्शन की क्या नहीं होती, कोई ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। जैसे समय, ताप, आयतन, आयतन तो आप जिसी भी किसी भी अगर वस्तु के अंदर अगर हम क्या करेंगे, कोई पदार्थ डालते हैं तो वो क्या करता है, उसी का आकार घेर लेता है। तो आयतन में भी क्या होती है, दिशा की आवश्यकता नहीं होती है। तो आयतन, घनत्व, कार्य, शक्ति, ऊर्जा, आवेश, चाल, विभव, आवृत्ति, विशिष्ट ऊष्मा आदि अदिश राशियों को क्या करता है, आदि क्या होती है, अदिश राशियां होती है। अब देखो अदिश राशि को जोड़ना, घटाना, गुणा व भाग करना साधारणतः गणित गणित के नियमों की सहायता से ही होता है। जैसे देखो अदिश की राशि, अदिश राशियों में जो वैल्यू निकलता है, जो परिमाण निकलता है, वो कैसे निकलता है, वो हमारे जो गणित में निकलता है, जैसे दस किलो, दस, पाँच, आठ, सात ऐसे जो निकलता है। तो नॉर्मली जो हम गणित में जोड़ते हैं, जो हमारे जोड़ घटाव होते हैं, गुणा भाग होते हैं, वैसे ही किसके होते हैं, वैसे अदिश राशियों के होते हैं, उसमें कुछ भी क्या है, अलग नहीं है, ठीक है। तो साधारणतः जो गणित के नियम की सहायता से, गणित के नियम जो होते हैं वही किसमें लागू होते हैं, वही किसमें, अदिश राशियों में लागू होते हैं, ठीक है। आगे देखिए ये जो लाइन है ना कि इनमें इसके जो गुणा भाग है वो कैसे होते हैं, वो साधारणतः गणित के नियम की क्या करते हैं, पालना करते हैं। ये लाइन क्या इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो सदिश राशियाँ होती है उनमें ऐसा नहीं होता है, ठीक है। क्योंकि सदिश राशियों के जोड़ घटाव इन सब के लिए क्या होते हैं, सदिश के अलग से कुछ नियम होते हैं। जैसे देखो सदिश राशियाँ, वह भौतिक राशियाँ जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी ज्ञात होती है, इस प्रकार राशियों को सदिश राशि कहते हैं। इसमें क्या होती है, परिमाण के साथ साथ क्या होती है, दिशा भी होती है। लेकिन देखो जैसे हमें चाल पता करनी है तो चाल पता करने के लिए हमें क्या होनी चाहिए, चाल कौन सी राशि है, सदिश राशि है, अदिश राशि है, सदिश राशि है। ठीक है, जैसे आगे देखो, और सॉरी चाल क्या है, एक अदिश राशि है, वेग क्या है, एक सदिश राशि है। ठीक है, तो इसमें वेग में क्या होता है, हमें परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है। जैसे उदाहरण के लिए देखो सदिश राशि, अनेक उदाहरण है इसके, वेग, संवेग, आवेग, विस्थापन, बल। बल किस दिशा में लग रहा है, दिशा कौन सी है, तो उसके लिए में क्या होती है, बल के लिए दिशा की आवश्यकता होती है। त्वरण, भार, विद्युत क्षेत्र और धारा घनत्व। इसमें एक एग्जाम्पल आता है विद्युत धारा का। कंफ्यूज कंफ्यूजन इसमें होता है कि विद्युत धारा के अंदर परिमाण भी होता है और दिशा भी होती है। जैसे देखो ये क्या है, विद्युत धारा। ठीक है, तो विद्युत धारा में क्या होता है, परिमाण भी होता है, ठीक है, और क्या होता है, दिशा भी होता है, दिशा भी होती है, परिमाण भी होती है और क्या होती है, दिशा भी होती है। लेकिन फिर भी विद्युत धारा क्या एक सदिश राशि है। ऐसा क्यों है, एक्चुअल में होना कैसे चाहिए, विद्युत धारा के में विद्युत धारा को सदिश राशि होनी चाहिए क्योंकि इसके अंदर परिमाण भी और दिशा भी है। लेकिन ऐसा नहीं होता है। विद्युत धारा किसमें आती है, विद्युत धारा एक अदिश राशि होती है। रीजन, इसका रीजन ये है कि हमने, मैंने आपको अभी बताया पीछे अदिश राशि में कि जो अदिश राशि होती है उनका जो जोड़ घटाव गुणा भाग होता है वो कैसे होता है, वो साधारणतः जो हम गणित में करते हैं वैसे होता है। लेकिन सदिश का जो जोड़ घटाव गुणा होता है वो कैसे होता है, वो सदिश के कुछ नियम होते हैं उनके अनुसार होता है, और वो जो नियम होते हैं वो विद्युत धारा क्या नहीं करती, उसकी पालना नहीं करती है। विद्युत धारा क्या नहीं करती, उस नियम के सदिश के जो सदिश योग के जो नियम होते हैं उनकी क्या नहीं करती, पालना नहीं करती है। तो उनकी पालना नहीं करती है तो इसीलिए क्या हो गई, ये एक अदिश राशि हो जाती है। ठीक है, आगे देखेंगे इसके बारे में और अच्छे से। अभी देखो विद्युत धारा तथा विद्युत क्षेत्र दोनों क्या है, अलग अलग राशि है। विद्युत धारा अलग है और विद्युत क्षेत्र अलग राशि है। विद्युत धारा क्या है, देखो विद्युत धारा एक अदिश राशि है जबकि विद्युत क्षेत्र क्या है, एक सदिश राशि है। विद्युत क्षेत्र एक सदिश राशि है, क्यों, क्योंकि ये सदिश के नियम का पालन भी करता है, परिमाण भी होती है और दिशा भी होती है। लेकिन जो विद्युत धारा है वो कैसी राशि है, अदिश राशि है। परिमाण और दिशा होने के बावजूद भी क्या एक अदिश राशि है, रीजन कि ये सदिश योग के नियम का पालन नहीं करती है। ठीक है, देखो आगे, सदिश राशियों को सदिश राशियों को जोड़ने, घटाने, गुणा व भाग करने के लिए कोई बीजगणितीय नियम लागू नहीं होता है। जो जो साधारण गणित होती है वो यहाँ लागू नहीं होती है। ठीक है, इसके अपने नियम होते हैं। जो सदिश और राशि होती है उसके अपने ही क्या होते हैं, नियम होते हैं। ठीक है, जिसे सदिश जिन्हें सदिश बीज बीजगणितीय कहते हैं। ठीक है, सदिश राशियों को तीर के द्वारा व्यक्त करते हैं। ये जो हमारा तीर होता है, देखो सदिश राशियों को किसके द्वारा व्यक्त किया जाता है? ऐसे तीर के द्वारा व्यक्त किया जाता है। ठीक है, ये क्या होती है? नोक होती है। आगे वाले को क्या बोलते हैं? नोक बोलते हैं। और ये जो पीछे होता है इसको क्या बोलते हैं? पूंछ बोलते हैं। जो पीछे होता है उसको क्या बोलते हैं? पूंछ बोलते हैं। और ये जो आगे होता है ना, जो ऐसे तीर का निशान होता है ये, इसको क्या बोलते हैं? नोक बोलते हैं। ठीक है, तो तीर द्वारा व्यक्त किया जाता है। तीर सदिश राशियों के ऊपर लगाया जाता है। जैसे कोई भी राशि है, मान लो मैंने ए लिखा, ठीक है, अगर मुझे बताना है कि ये ए है, ये एक सदिश राशि है, तो कैसे बताएंगे? इसके ऊपर हम क्या लगा देंगे? एक सदिश निशान चिन्ह लगा देंगे, तीर का निशान लगा देंगे। इससे हमें क्या पता लगेगा? इससे हमें पता लगेगा कि ये जो राशि है ये कैसी राशि है? सदिश राशि है। अदिश राशि के लिए हम कैसे लिखेंगे? सिंपल ए या बी जैसे हम लिखते हैं। लेकिन अगर हमें सदिश राशि लिखनी हो तो हम क्या लगा देंगे? उनके ऊपर तीर का निशान लगा देंगे। ठीक है, अब ये कौन सी राशि बन गई? अब ये राशियां हो गई सदिश राशि। ठीक है, आगे देखिए, इस तीर की लंबाई उस राशि के परिमाण तथा तीर की नोक राशि दिशा को प्रदर्शित करती है। ये जो नोक होती है, ये नोक हमें क्या बताती है? ये हमें बताती है दिशा को। ये नोक क्या बताती है? दिशा को। और ये जो पूंछ होती है ये क्या बताती है? लंबाई को। ठीक है, आगे बताओ, आगे देखो, सदिश योग के सदिश योग को लिखना। देखो सदिश योग को जो लिखना है वो लिखना बहुत ही क्या होता है? आसान होता है। उसके लिए हमें इतना पता होना चाहिए कि कौन सी राशि सदिश है और कौन सी राशि अदिश है। ठीक है, तो देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है? यहाँ लिखा हुआ है v is equal to U plus A T. यहाँ लिखा हुआ है देखो v is equal to U plus A T. अब देखो ये क्या है? अंतिम वेग। U क्या है? प्रारंभिक वेग। A क्या है? त्वरण। और t क्या है? समय। हमने अभी देखा कि कौन सी सदिश राशि और कौन सी अदिश राशि है। आपको ये राशि है वो याद होनी चाहिए, आप कॉपी में लिख लेना। तो देखो जो वेग है, वेग कैसी राशि है? वेग एक सदिश राशि है, तो हम अगर इसको लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? सदिश के रूप में v vector, ये तीर का निशान लगा दिया। U भी क्या है? वेग है, तो वेग भी क्या है? सदिश राशि है, तीर का निशान लगा दिया। A क्या है? त्वरण है, त्वरण भी कैसी है? एक सदिश राशि है, तो तीर का निशान लगा दिया। लेकिन जो t है वो सदिश राशि है या अदिश राशि है? तो t कैसी राशि है? सदिश राशि है, सॉरी अदिश राशि है, तो इसके ऊपर क्या नहीं लगेगा? तीर का निशान नहीं लगेगा। तो हम इस इक्वेशन को सदिश के रूप में कैसे लिख सकते हैं? कुछ इस हिसाब से लिख सकते हैं। ठीक है, देखो जो सदिश राशि है उनके ऊपर तीर का निशान लगा सकते हैं, लगा देते हैं। यह वेग त्वरण और त्वरण सदिश राशि है, जबकि जो समय टी है वो क्या है? अदिश राशि है, इसलिए इस पे क्या नहीं लगाया? तीर का निशान नहीं लगाया। S is equal to U T plus एक बटा दो ए टी स्क्वायर। तो जो S है वो S क्या है? विस्थापन है, तो विस्थापन कैसी राशि है? सदिश राशि है। और जो T है वो क्या है? एक अदिश राशि है, तो T के ऊपर फिर से क्या नहीं लगाएंगे? तीर का निशान नहीं लगाएंगे। ठीक है, आगे देखिए, अब हम पढ़ेंगे सदिशों के प्रकार। क्या पढ़ेंगे? सदिशों के प्रकार। तो बहुत ही इजी इजी से, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं जाकर, ठीक है। अभी हम देख रहे हैं समान सदिश। तो समान सदिश कैसे होते हैं? समान सदिश में देखो, समान सदिश वो होते हैं जिनमें परिमाण और दिशा दोनों ही क्या हो आपस में बराबर हो। परिमाण और दिशा दोनों ही अगर क्या हो बराबर हो। जैसे यहाँ देखो, यहाँ जो ये क्या बने हुए हैं, दो तीर के निशान बने हुए हैं, ठीक है। तो इनकी जो दिशा है वो दिशा भी क्या है, एक ही साइड है, और इनकी जो लंबाई है वो भी क्या है, बराबर है। तो मतलब कि परिमाण में, परिमाण में और दिशा दोनों में क्या है, बराबर है। तो समान सदिश में क्या हो, क्या होता है, समान सदिश में परिमाण और दिशा दोनों ही क्या होते हैं, बराबर होते हैं। परिमाण तथा दिशा दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है, बराबर होते हैं। अब देखो असमान सदिश क्या होते हैं, असमान सदिश। अब आपको देख के पता लग रहा होगा कि समान सदिश में परिमाण और दिशा दोनों ही क्या होते हैं, बराबर होते हैं। लेकिन जो असमान दिशा होती है, असमान सदिश होता है, उसमें क्या होता है, जो परिमाण है वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। यहाँ जो इनकी लंबाइयां हैं ये क्या है, बराबर है, लेकिन इनकी जो दिशा है वो क्या है, विपरीत है। इनकी जो दिशा है वो क्या है, विपरीत है। हम देख सकते हैं कि इसकी जो दिशा है वो कहाँ जा रही है, कुछ ऊपर जा रही है, और ये जो दिशा है ये कहाँ जा रही है, कुछ इधर जा रही है। तो ये दोनों परिमाण में तो क्या है, बराबर है, लेकिन दिशा में क्या है, विपरीत है। ऐसे सदिश कैसे, कौन से सदिश कहलाते हैं, असमान सदिश कहलाते हैं, ठीक है। आगे देखिए, आगे देखो एकांक सदिश। एकांक सदिश का तो मतलब ही क्या होता है, दिशा बताना। एकांक सदिश का मतलब क्या होता है, दिशा बताना। हम इसको सिंपल वे में अगर हमें एकांक सदिश के बारे में याद रखना हो तो हम दो चीजें याद रख सकते हैं। पहला, इसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। दूसरा, जो एन कैप होता है, ठीक है, ये काम क्या आता है, ये आता है दिशा बताने के लिए काम। मान लो जैसे मैंने ये लिख दिया ए वेक्टर और एन कैप, तो ये जो मैंने ए सदिश लिखा है, क्या लिखा है, ए सदिश लिखा है। ए सदिश की दिशा कौन बताएगा, एन कैप बताएगा। कि जो ए, ए जो सदिश है इसकी दिशा कौन बताएगा, इसकी दिशा बताएगा एन कैप, ठीक है। तो देखो वह सदिश जिसका परिमाण एक होता हो, इसका परिमाण क्या होता है, एक होता है, ये आपको हमेशा याद रखना है। क्या कहलाता है, एकांक सदिश कहलाता है। और एन कैप या एकांक सदिश काम किस में आता है, दिशा बताने में काम आता है। माना एक, माना ए सदिश एक सदिश है जिसका परिमाण ए है, इसका परिमाण क्या है, ए। तो देखो परिमाण ए है, इसका मतलब ये कैसी राशि है, एक अदिश राशि है। सदिश राशि होती तो क्या लगता, वेक्टर लगता, ठीक है। अब देखो ए वेक्टर अपॉन ए क्या लगाया है, देखो यहाँ इन्होंने लिखा है ए वेक्टर अपॉन ए, तो ये तो क्या है, एक सदिश राशि है बटे परिमाण को एकांक सदिश कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, एकांक सदिश, ए कैप। इसी को क्या कहते हैं, एकांक सदिश। इसी को क्या कहते हैं, एकांक सदिश, ए कैप। तो ये जो क्या होता है, मोड होता है, हमेशा पॉजिटिव होता है। ये ये किसका फॉर्मूला आ गया, ये आता है एकांक सदिश का फॉर्मूला। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा क्या है, एक सदिश है, और ये क्या है, इसका परिमाण है। तो अगर हम सदिश में परिमाण का क्या करते हैं, भाग देते हैं निकाल कर, तो हमारे पास क्या आ जाता है, एकांक सदिश आ जाता है, जिसकी वैल्यू क्या होती है, जिसका परिमाण क्या होता है, एक होता है। ठीक है, इसको एक कैप के द्वारा बता दिया ना आपको, इसके जो एक कैप के द्वारा क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, इसका जो सूत्र होता है वो कुछ ये होता है, बता दिया। अब देखो एकांक सदिश का क्या करते हैं, एकांक सदिश के सदिश गुणनफल, एकांक सदिश के सदिश गुणनफल के दो नियम होते हैं। हमें क्या करना है, एकांक सदिश का सदिश गुणन करना है। सदिश गुणन पे क्या करना है, ध्यान रखना है, अदिश गुणन नहीं करने, सदिश गुणन कर रहे हैं। अदिश गुणन तो क्या होता है, नॉर्मल जो हमारे बीजगणितीय जो गणित होती है वैसे किया जाता है। सदिश के क्या होते हैं, जो नियम होते हैं वो नियम देखते हैं। देखो इसका मैं अगर आपको इजी सी ट्रिक बताऊं, अगर मैं क्या बताऊं आपको इजी सी ट्रिक, तो आप उसको याद रखना और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि आपको वो ट्रिक अच्छी लगी या नहीं। ठीक है, तो देखो यहाँ हम लिखते हैं आई कैप, यहाँ लिखा है जे कैप और यहाँ लिखा है के कैप। ठीक है, अब देखो अगर मैंने आई को जे से गुणा किया, आई को जे से गुणा किया, तो मैं यहाँ लिख रही हूँ, ठीक है, ध्यान रखना भाई। देखो आई जे, ठीक, आई को जे से गुणा किया, ठीक है, आई को अगर जे से गुणा करोगे तो हमें क्या मिलेगा, के कैप। तो यहाँ क्या लिखोगे, के कैप। ठीक है, अब जे को के से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, यहाँ लिख रही हूँ मैं, जे को मल्टीप्लाई किया किससे, जे को मल्टीप्लाई किया के कैप से, तो हमें क्या मिलेगा, आई कैप। क्या मिलेगा, आई कैप। अब के को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, आई कैप से, के को मल्टीप्लाई करेंगे आई कैप से, हमें क्या मिलेगा, जे कैप। समझ में आई ये सर्किल कैसे घूम रहा है कि आई को जे से मल्टीप्लाई किया, आई को जे से किया तो हमें क्या मिला, के, जे को कैसे करेंगे तो आई, और आई को कैसे करेंगे तो जे। ठीक है, अगर हम इसका उल्टा करें, क्या करें, देखो अगर इसका उल्टा करें तो क्या होगा कि इधर रिवर्स चलो, आई को के से मल्टीप्लाई करो तो क्या मिल जाएगा, माइनस का जे, के को जे से मल्टीप्लाई करो तो क्या मिल जाएगा, माइनस का आई, जे को आई से मल्टीप्लाई करो तो क्या मिल जाएगा, माइनस का के। ये किसके तरीके है, ये ये सदिश गुणन निकालने के है। ठीक है, तो देखो अगर आई गुणा आई, ये मैं, ये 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 जो ट्रिक है ये इससे रिलेटेड नहीं है, ये मैंने आपको अलग से ट्रिक बताई है, ठीक है, जो हमारे काम आएगी। अभी देखो, अगर हम आई को आई से गुणा करते हैं सदिश गुणन के लिए तो क्या होता है, जीरो। जे को जे से, या याद रखना है आपको कि आई को अगर आई से मल्टीप्लाई किया जीरो, जे को जे से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो, के को के से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी जीरो, ठीक है। अगर आई को जे से मल्टीप्लाई किया तो क्या मिला, के। ये जो ट्रिक ये है वो जो मैंने बताई है, ये रहा, ठीक है, कि आई को जो जे से मल्टीप्लाई करेंगे तो के मिले, क्या मिलेगा, के कैप, और जे को अगर के से करेंगे तो आई कैप, और के को अगर आई से करेंगे तो जे कैप। समझ में आया? ये जो ट्रिक थी ना सेकंड वाली, ठीक है, ये सेकंड वाली आप किससे निकाल सकते हो, इससे निकाल सकते हो, ठीक है। और ये तो आपको हमेशा याद ही रखनी है फर्स्ट वाली तो, कि आई को आई से मल्टीप्लाई किया तो जीरो सदिश गुणन के लिए, जे को जे से किया तो जीरो, के को के से किया तो जीरो, ठीक है। आगे देखो, शून्य सदिश, शून्य सदिश क्या होता है, जिसमें वह सदिश जिसका परिमाण शून्य हो, जिसका परिमाण क्या हो, शून्य हो, तो वो कौन सा सदिश होता है, शून्य सदिश होता है, ठीक है। तो ए वेक्टर क्या हो गया, जीरो। विपरीत सदिश क्या होता है, देखो, जिसमें जिनकी दिशा क्या हो, विपरीत हो, सॉरी जिनकी दिशा क्या हो, विपरीत हो। तो देखो ये क्या है, एक सदिश तो ए सदिश ले रखा है, दूसरा बी सदिश ले रखा है, ठीक है। कितने सदिश लिए, दो सदिश लिए, एक तो क्या ले लिया ए सदिश, दूसरा क्या ले लिया बी सदिश। अब देखो ध्यान से देखो आप लोग, और खुद देखिए मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में, ठीक है, खुद देखिए कमेंट में बताना कि ये दोनों परिमाण में बराबर है या नहीं है, और दिशा में विपरीत है या नहीं है। तो इनका जो रिजल्ट निकलेगा वो रिजल्ट क्या आएगा, तो इसके बारे में आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। और बताना क्या है, बताना ये है कि ये दिशा और परिमाण में इनका, इनकी दिशा क्या है और इनका परिमाण क्या है, ठीक है, बराबर है या विपरीत है। तो देखो विपरीत सदिश में क्या लिखना है, वह सदिश जिसका परिमाण बराबर हो परंतु दिशाएं क्या हो, विपरीत हो, क्या कहलाते हैं, विपरीत सदिश कहलाते हैं। तो विपरीत सदिश के लिए हम क्या लगा देते हैं, माइनस लगा देते हैं, ठीक है। आगे देखो, अब हमें पढ़ना है दो सदिशों का गुणन, इसको हम पढ़ेंगे बहुत ही ध्यान से। हमें पढ़ना क्या है, दो सदिशों का गुणन पढ़ना है। तो दो सदिश कोई भी हमें क्या लेने हैं, दो सदिश लेने हैं, क्या लेने हैं, कोई भी दो सदिश लेने हैं, ठीक है। तो देखो सदिशों के गुणन के लिए बीजगणितीय नियम लागू नहीं होते हैं, पढ़ चुके हम इसके बारे में। जब दो सदिश गुणन किया जाता है तो इससे प्राप्त राशि सदिश भी हो सकती है और अदिश भी हो सकती है। कि अगर हमने दो राशियां ली, दोनों क्या ली, दोनों ही राशि सदिश है, मान लो वेग भी सदिश है और त्वरण भी सदिश है, दोनों सदिश राशि हैं। जब हम इन दोनों का क्या करते हैं, गुणन करते हैं, तो हमें क्या मिल सकता है, हमें जो मिलेगा वो एक सदिश राशि भी हो सकती है या और अदिश राशि भी हो सकती है। इन दोनों में से कोई भी हो सकती है। दोनों में से क्या हो सकती है, सदिश राशि भी हो सकती है और अदिश राशि भी हो सकती है। और वेग और त्वरण ये दोनों ही कैसी है, सदिश राशि है। लेना क्या है, दो सदिश राशियां लेनी है, दोनों का गुणन करना है, और जब गुणा करने पर हमें जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, वो अदिश राशि भी मिल सकती है और सदिश राशि भी मिल सकती है। अब देखते हैं इसके बारे में। देखो देखो अब जैसे बल और विस्थापन, एक तो क्या लिया बल, दूसरा क्या ले लिया विस्थापन। बल को मैंने एफ से लिखा है और विस्थापन को किससे लिखा है, एस से, ठीक है। दोनों सदिश राशियां, दोनों सदिश राशि है, ये भी क्या है सदिश राशि और ये भी क्या है सदिश राशि है। लेकिन जब इनका गुणन किया जाता है, क्या किया जाता है, इनका गुणन किया जाता है, तो कार्य या बल आघूर्ण, तो हमें क्या मिलता है, या तो डब्लू मिलता है, डब्लू क्या होता है कार्य, या हमें मिलता है बल आघूर्ण, बल आघूर्ण क्या होता है टॉर्क होता है, ठीक है। तो कार्य तो क्या है, ये जो कार्य है ये क्या है, एक अदिश राशि है। कैसी राशि है, अदिश राशि। लेकिन जो टॉर्क है वो क्या है, सदिश राशि है। वो कैसी राशि है, सदिश राशि है, ठीक है। अगर हम देखें F क्या है बल और S क्या है विस्थापन है, दोनों ही राशियां कैसी है, सदिश राशि है। दोनों का अगर हम सदिश गुणन कराते हैं तो हमें क्या मिलता है, W मिलेगा या तो वर्क कार्य मिलेगा, या फिर क्या मिलता है टॉर्क। टॉर्क क्या होता है, बल आघूर्ण, ठीक है। तो जो कार्य होता है वो कौन सी राशि होती है, अदिश राशि होती है, और जो टॉर्क होता है वो कौन सी राशि होती है, सदिश राशि होती है, ठीक है। तो देखो बल आघूर्ण एक सदिश राशि होती है, इस आधार पर सदिश के गुणन के दो भागों में बांटा गया है। अब इसी आधार पर अब हम कैसे डिसाइड करें कि हमें जो राशि लेनी है वो सदिश राशि लेनी है या अदिश राशि लेनी है। मतलब कि अगर हम एफ और एस को गुणा करते हैं तो हमें क्या पता लगेगा कि हमें डब्लू लेना है या टॉर्क लेना है। इसी के लिए क्या कर दिया, इसके दो भाग कर दिए। क्या कर दिए, दो भाग कर दिए। पहला भाग कौन सा किया, सदिश गुणन कर दिया, और दूसरा अदिश गुणन कर दिया, ठीक है। तो अब हम देखते हैं सदिश गुणन और अदिश गुणन को। देखो देखो सदिश गुणन, ठीक है, जब दो सदिशों के गुणन के पश्चात, मतलब गुणा करने के बाद में प्राप्त होने वाली राशि सदिश होती है। क्या बोला, दो सदिशों के गुणा करने के पश्चात हमें जो राशि प्राप्त होती है वो कैसी होती है, सदिश राशि प्राप्त होती है, सदिश होती है। इसे सदिश गुणन कहते हैं। इसे क्या कहेंगे, सदिश गुणन कहेंगे। मतलब जो एक तो क्या लिया था बल, दूसरा क्या लिया था विस्थापन, इनको मल्टीप्लाई करने पे हमें जो मिला था टॉर्क मिला था, जो वो क्या था बल आघूर्ण। तो ये क्या होता है, सदिश गुणन होता है कि दो सदिशों का गुणा किया और उससे हमें जो राशि प्राप्त हुई वो भी कैसी हुई, सदिश राशि प्राप्त हुई, तो वो क्या हो गई, एक सदिश गुणन हो गया, ठीक है। जैसे देखो ए सदिश और बी सदिश दो सदिश राशि हैं, जब इनके बीच गुणा, इनके बीच सदिश गुणन होता है तो ए क्रॉस बी क्या लगाते हैं, क्रॉस लगाते हैं बीच में, क्रॉस का निशान, ठीक है, लिखा जाता है क्योंकि सदिश गुणन के बीच क्रॉस चिन्ह लगाया जाता है, इसलिए सदिश गुणन को क्रॉस गुणन भी कहते हैं। तो इसको सदिश गुणन बोल दो या फिर क्रॉस गुणन बोल दो, ठीक है। अब अगर अदिश राशियों में देखें तो क्या बोलेंगे कि हम दो सदिश राशियों के दो सदिश राशियों के गुणा करने के पश्चात हमें जो अदिश राशि प्राप्त होती है उसे क्या कहते हैं, अदिश गुणन कहते हैं। जैसे अगर हम अगर हम क्या लें, एक तो बल लें और दूसरा विस्थापन लें, दोनों ही कैसी राशि हैं? दोनों ही सदिश राशि हैं। दोनों को सदिश गुणन करने पर हमें जो राशि प्राप्त होती है वो क्या होती है? कार्य प्राप्त होती है। और कार्य कौन सी राशि होती है? कार्य होती है अदिश राशि। कौन सी राशि होती है? अदिश राशि। और यही क्या होता है? अदिश गुणन होता है। यही क्या होता है? अदिश गुणन होता है कि हम दो सदिशों का गुणा करने पर हमें अगर अदिश राशि प्राप्त होती है तो उसे क्या कहेंगे? अदिश गुणन कहेंगे। सॉरी, यहाँ क्या आएगा? यहाँ आपके डॉट प्रोडक्ट आएगा। यहाँ हम इसको कैसे किससे लिखेंगे? डॉट से लिखेंगे। तो हम अदिश गुणन को क्या बोल सकते हैं? अदिश गुणन भी बोल सकते हैं और दूसरा डॉट प्रोडक्ट क्या बोल सकते हैं? डॉट गुणन, डॉट गुणन भी बोल सकते हैं। ठीक है, क्योंकि यहाँ बीच में क्या लगा है? डॉट लगा है। ठीक है, आगे देखिए, दो सदिशों का अदिश गुणनफल, दो सदिशों का अदिश गुणनफल लिए क्या है? दो सदिश लिए, जब दो सदिशों को गुणा करेंगे तो हमें एक अदिश राशि प्राप्त होगी, उसको हम डॉट प्रोडक्ट से लिखते हैं। जैसे देखो, यह एक अदिश राशि होती है जो दोनों सदिशों के परिमाणों तथा उनके बीच कोण की कोज्या, कोज्या मतलब कोस थीटा की बात हो रही है, कोज्या का मतलब वो वाला कोज्या नहीं है आपका कि सुंदर नहीं है तो कोज्या, वो कोज्या नहीं है। यहाँ कोज्या का मतलब क्या है? यहाँ कोज्या का मतलब है कोस थीटा। अपनी मारवाड़ी भाषा में मत जाना भाई, ठीक है। कोज्या का मतलब क्या होता है? कोस थीटा से, और ज्या का मतलब साइन थीटा से, ठीक है। कोज्या के गुणनफल के क्या होती है? बराबर होता है। जैसे देखो कि अगर हम क्या निकालते हैं, ए डॉट बी निकालते हैं, क्या निकालते हैं? ए डॉट बी। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? हम इसको कैसे लिख सकते हैं? हम इसको लिख सकते हैं ए बी कोस थीटा। क्या लिख सकते हैं? ए बी कोस थीटा। अब ये दोनों ही राशियां, बी ए बी ये, ये दोनों ही राशि सदिश राशि थी, लेकिन हमें क्या प्राप्त हुई? अदिश राशि प्राप्त हुई है। तो डॉट की जगह हटाकर हम क्या लिख सकते हैं? कोस थीटा लिख सकते हैं, ठीक है। तो थीटा कौन सा होता है? ये वाला कौन सा थीटा एंगल होता है हमारा, ठीक है। ये क्या ए सदिश है, बी सदिश है, दोनों का क्या करते हैं? अदिश गुणन करते हैं तो हमें क्या मिलता है? ए बी कोस थीटा मिलता है, ठीक है। और इनके बीच का जो कोण होता है वो क्या बता दिया आपको, कोस थीटा होता है और एंगल ये वाला होता है, ठीक है। इसके एग्जाम्पल देखो, ये जो एग्जाम्पल है ना ये आपके सबसे ज़्यादा काम आएंगे, ठीक है। लिखने में भी, एग्जाम में भी हेल्प होगी आपकी इससे, और वैसे भी याद रहेंगे तो पेपर में नंबर सही देंगे। देखो वर्क कार्य क्या होता है? बल सदिश राशि है, विस्थापन सदिश राशि है, दोनों का अदिश गुणन किया, दोनों का सदिश गुणन किया तो हमें क्या प्राप्त हुई? एक अदिश राशि प्राप्त हुई है। आगे देखो, अदिश गुणनफल क्रम विनिमय नियम का पालन करता है। अदिश जो गुणनफल है वो किसका पालन करता है? क्रम विनिमय नियम का पालन करता है। क्रम विनिमय का मतलब जैसे दो गुणा तीन, डॉट का मतलब गुणा से है, दो गुणा तीन या तीन डॉट दो, तो यहाँ भी छः और यहाँ भी छः, दोनों बराबर है। तो किसका पालन करता है? क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, ठीक है। अदिश गुणनफल वितरण नियम का पालन करता है। वितरण नियम मतलब कि अगर मैं यहाँ इन दोनों को प्लस में कर दो और यहाँ दो से मल्टीप्लाई कर दो और यहाँ इनको अलग अलग कर दो, देखो यहाँ इनको अलग अलग करेंगे तो क्या आएगा, टू प्लस टू, मतलब ये ऐसे मान लो आप, इसको छोड़ो, इसे से समझो कि अगर हम A dot B plus C, ठीक है, तो इनको खोलो ए डॉट बी और प्लस ए डॉट सी, तो ये भी क्या आते हैं, बराबर आते हैं। तो ये क्या करता है, अदिश गुणनफल वितरण नियम का भी क्या करता है, पालन करता है, ठीक है। आगे देखिए, अगर इसके महत्वपूर्ण पॉइंट देखें तो जब दो सदिश परस्पर क्या होते हैं, लंबवत होते हैं, दो सदिश, ये ये भी क्या है, एक सदिश है और ये भी एक क्या है, सदिश है, ये दोनों परस्पर क्या है, लंबवत है, तो कितने डिग्री का कोण बन रहा है, नब्बे डिग्री का, तो उनका जो अदिश गुणनफल है वो क्या आएगा, शून्य होगा, क्योंकि कोस 90 डिग्री का मान कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है। जब दो सदिश परस्पर क्या हो, समांतर हो, समांतर मतलब एक सदिश ये और एक सदिश ये, दोनों ही क्या है, समांतर है, तो उनका अदिश गुणनफल दोनों सदिशों के परिमाणों के गुणनफल के क्या होता है, बराबर होता है। तो यहाँ भी क्या है, यहाँ कोई थीटा बन रहा है क्या, यहाँ थीटा कितना है, जीरो है, यहाँ थीटा कितना है, 90 डिग्री है, यहाँ थीटा 90 डिग्री और यहाँ थीटा क्या है, जीरो है, ठीक है। तो थीटा ही जीरो है तो कोस जीरो की वैल्यू कितनी होती है, वन, तो क्या आ गया, ए बी। देखो अदिश गुणनफलों में लंब कोणीय एकांक सदिशों में निम्न संबंध होते हैं, ठीक है, कि हमने पीछे जब सदिश गुणन के लिए पढ़ा तो क्या पढ़ा था, आई गुणा आई, जे गुणा जे, के गुणा के इज इक्वल टू जीरो. अब हम किसके लिए पढ़ रहे हैं, अदिश गुणनफल पढ़ रहे हैं। पहले क्या पढ़ रहे थे, सदिश गुणनफल, तो उसके लिए वैल्यू कितनी होती है, वन, ठीक है। यहाँ देखो, वहां हमने आई आई इंटू जे किया था तो हमें क्या मिला था, के, ठीक है, और जे इंटू के, जे इंटू के किया तो क्या मिला था, आई। यहाँ अगर आई इंटू जे करेंगे तो क्या मिलेगा, और जे इंटू के करेंगे या के इंटू आई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, जीरो। तो इसमें और जो पहले पढ़ा है उसमें क्या है, वो डिफरेंस है, वो याद रखना है, ठीक है। आगे देखो, दो सदिशों के सदिश गुणनफल, पहले हम क्या पढ़ रहे थे, दो सदिशों के अदिश गुणनफल, अब क्या पढ़ रहे हैं, दो सदिशों के सदिश गुणनफल। मतलब कि हमने बल लिया था और विस्थापन लिया था गुणा में, ठीक है, तो इस बार हमें क्या प्राप्त होगा, टॉर्क। तो टॉर्क क्या होती है, एक सदिश राशि होती है, ठीक है। तो दो सदिशों के गुणनफल से हमें जो सदिश जो राशि प्राप्त होती है, अगर वो सदिश राशि प्राप्त होती है तो वो क्या होते हैं, सदिश गुणन होते हैं। तो देखो ये एक सदिश राशि होती है जो दोनों सदिशों के परिमाण तथा उनके बीच की कोण की ज्या, इस बार क्या है, ज्या, ज्या किसको बोलते हैं, ज्या बोलते हैं बच्चा पार्टी साइन थीटा को, किसको बोलते हैं, साइन थीटा को, ठीक है। गुणनफल के बराबर होती है, इसकी दिशा दोनों दोनों दिशा की क्या होती है, दोनों सदिशों के तल के क्या होती है, लंबवत होती है। तो देखो एक सदिश तो ये है, एक सदिश ये है, तो जो दिशा निकलेगी वो क्या निकलेगी, इनके लंबवत निकलेगी। ये देखो एन कैप क्या बताता है, दिशा बताता है, किसकी बता रहा है, ए वेक्टर गुणा बी वेक्टर की, ठीक है। जैसे देखो माना दो सदिश है, एक तो क्या ए वेक्टर है, ए वेक्टर गुणा बी वेक्टर, तो अगर हम इसकी वैल्यू निकालें तो क्या आएगा, इसकी वैल्यू आएगी ए बी साइन थीटा। ये किसके लिए? ये सदिश राशियों का सदिश गुणनफल। तो क्या हो गया? साइन थीटा। क्रॉस को हटाकर, इसको दूसरा नाम क्या है? क्रॉस प्रोडक्ट। क्रॉस को हटाकर क्या आ गया? साइन थीटा। और उसमें क्या पड़ा था? ए डॉट बी प्रोडक्ट में अगर हम डॉट को हटाएंगे तो क्या आएगा? ए बी कोस थीटा। ठीक है, आगे देखिए इसके एग्जाम्पल देखते हैं। टॉर्क इज इक्वल टू क्या है? तो टॉर्क कैसी राशि थी? सदिश राशि। आर वेक्टर गुणा एफ वेक्टर। ठीक है, सदिश गुणनफल ऋणात्मक नहीं होता, हमेशा धनात्मक होता है। सदिश गुणनफल हमेशा ही क्या होता है? धनात्मक होता है, ऋणात्मक होता ही नहीं है। सदिश गुणनफल क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करता, पालन नहीं करता है। ठीक है, ये किसका और वो किस, वो क्या करता था? अदिश में पालन किया जाता था, इसमें पालन नहीं होता। ठीक है, सदिश गुणनफल वितरण नियम का पालन करता है, वितरण नियम के दोनों ही पालन करते हैं, अदिश गुणनफल भी और सदिश गुणनफल भी। ठीक है, और वो क्या है? पालन नहीं करता। ठीक है, आगे देखो इसके महत्वपूर्ण बिंदु देखते हैं। जब दो परस्पर, जब दो सदिश परस्पर क्या होते हैं? लंबवत होते हैं। परस्पर सदिश क्या होते हैं? लंबवत होते हैं। तो कितने डिग्री का कोण बनता है? थीटा इज इक्वल टू कोण बनता है 90 डिग्री का। ठीक है, तो उनका सदिश गुणनफल दोनों सदिशों के परिमाणों के गुणनफल के क्या होता है? बराबर होता है। तो साइन 90 क्या होता है? 1, तो ए बी क्या आ जाएगा? परिमाण निकल जाएगा। ठीक है, और अगर दो परस्पर क्या होते हैं? समांतर होते हैं, दो सदिश हमने क्या ले लिए? समांतर ले लिए, तो यहाँ थीटा क्या आ गया? यहाँ थीटा आ गया 0, तो उनका सदिश गुणनफल क्या होता है? 0, क्योंकि कोस साइन 0 का मान क्या होता है? 0। तो सदिश गुणनफल में लंब कोणीय एकांक सदिशों में निम्न संबंध होते हैं। देखो आई, आई कैप, आई कैप गुणा आई कैप, जे कैप गुणा जे कैप, के कैप गुणा के cap is equal to 0, और इसका पहले क्या हुआ पढ़ चुके हैं। ठीक है, आगे देखिए। ठीक है, ये क्लास हमारी होती है यहीं पे खत्म। तो हमने क्या पढ़ा है? सदिश और, सदिश और अदिश के बारे में पढ़ा है, उनके प्रकार देखे और उनके गुणन के बारे में पढ़ा है। ठीक है, अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। Thank you.